Profit ratio 100%, 200%, 300%, 500%, 1000% तक भी हो सकता है। साठ रुपए किलो की चीज को चार सौ रुपए किलो बेचना, कि आज की कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री में ऐसे बिजनेसेस भी हैं। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO, Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग ये बात जानना चाहते हैं कि सर कुछ ऐसा बिजनेस बताएं जहां पर लागत बहुत कम हो, प्रॉफिट मार्जिन बहुत अधिक हो और बहुत कम टीम के साथ हम उस बिजनेस का एस्टेब्लिशमेंट कर सकें। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि एक नए बिजनेस का सेटअप तैयार करना है तो क्या-क्या डॉक्यूमेंटेशन, प्रोसेस एंड सिस्टम आपको फॉलो करने हैं कि आप आसानी से एक नए बिजनेस का सेटअप कर सकें। आपने डिसाइड भी कर लिया कि बिजनेस करना है, पर आज जिस बिजनेस के बारे में आपको बता रहा हूँ वो है concept selling का बिजनेस। मतलब किसी भी एक बेसिक चीज़ में, किसी भी एक रॉ मटेरियल में या किसी भी स्क्रैप में, वेस्ट मटेरियल में थोड़ी सी क्रिएटिविटी लगाई जाए तो आप उस प्रोडक्ट को बहुत महंगा बेच सकते हैं, जहां प्रॉफिट रेशियो 100%, 200%, 300%, 500%, 1000% तक भी हो सकता है। आपको लग रहा है ना मैं क्या बात बोल रहा हूं कि आज की कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री में ऐसे बिजनेसेस भी हैं जहां प्रॉफिट मार्जिन 1000% हो सकता है। यस my friend, और वो बिजनेस है concept selling का बिजनेस। अगर आप किसी भी बिजनेस में concept selling के सेगमेंट को समझ जाए ना, तो इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके रॉ मटेरियल की कॉस्ट कितनी है। फर्क इस बात से पड़ता है आप उस कॉन्सेप्ट को किस रेट पर बाजार में बेचने के लिए तैयार हैं। और ध्यान रखिए, हर चीज़ का हर रेट पर कोई ना कोई बायर मार्केट में उपलब्ध है। तो चलिए concept selling को पहले मैं एग्जाम्पल के रूप में आपको समझाता हूँ। आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड चला हुआ है यंगस्टर्स में, यूथ में, या वो लोग जिनके पास एक्स्ट्रा टाइम है, हाउसवाइफ्स के बीच में, कि DIY, do it yourself, कुछ ना कुछ ऐसी क्रिएटिविटी करें जहां पर वेस्ट मटेरियल से या आउटडेटेड मटेरियल से कोई ना कोई नई चीज़ क्रिएटिव डिज़ाइन की जाए और उस डिज़ाइन की हुई चीज़ को अपनी तरफ से किसी को गिफ्ट किया जाए या अपने लिए इस्तेमाल किया जाए या इंटीरियर के लिए यूज़ किया जाए। आज ये एक बहुत बड़ा बिजनेस बन चुका है। बहुत सारे लोगों के पास इतना समय नहीं है कि अपने वेस्ट मटेरियल से खुद कुछ बना सकें, तो वो कहीं ना कहीं ये क्राफ्टर्स को हायर कर लेते हैं, उनको वो रॉ मटेरियल देते हैं और कोई ना कोई चीज़ डिज़ाइन करा के अपने घर में लगाते हैं या अपने नाम के साथ उसको एडवर्टाइज करते हैं, प्रमोट करते हैं, या अपने फ्रेंड्स को गिफ्टिंग भी करते हैं। इसीलिए do it yourself से संबंधित बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स जो रॉ मटेरियल, वेस्ट मटेरियल से तैयार होते हैं, बहुत सारे लोग क्रिएटिव तरीके से चीज़ों को डिज़ाइन करते हैं और डिज़ाइन करने के बाद उसको मार्केट में सेल करना शुरू कर देते हैं। आज तो लोग सोशल मीडिया के माध्यम से जो उसकी क्रिएटिविटी है उसको सेल कर रहे हैं, फेसबुक के माध्यम से, LinkedIn, Twitter, Instagram, YouTube videos के माध्यम से। आजकल देखो क्राफ्टिंग के कितने सारे यूट्यूब चैनल बन गए हैं। केवल बनाने से ही नहीं, बनाने को दिखाने की कला को भी बेचकर लोग पैसा कमा रहे हैं। तो do it yourself is one of the example of क्राफ्टमैनशिप। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे बिजनेसेस हैं जहां पर आपका प्रोडक्शन वेस्ट मटेरियल से हो जाता है, है ना। जैसे हम लोग स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन बनाते हैं तो बहुत बड़ी बड़ी शीट्स की कटिंग होती है, बहुत सारा स्क्रैप वेस्ट में चला जाता है, लेकिन वो स्क्रैप कोई ना कोई तो खरीदता है और जो भी व्यक्ति उसको स्क्रैप को खरीदता है वो उससे कोई ना कोई अगला प्रोडक्ट प्रोड्यूस करता है या रिसाइकलिंग में उसका इस्तेमाल होता है। मैंने देखा कि हमारी स्टील से बचने वाली जो स्क्रैप होती है ना, वेस्ट जो बच जाती है कटिंग करके जो हम शीट निकाल लेते हैं उसके बाद जो मेटेरियल बच जाता है, उस मटेरियल से भी डाई कास्टिंग के ज़रिए, पावर प्रेस के ज़रिए स्पून्स, फोक्स, कटर्स, नाइफ्स, बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती हैं। और जब देखा कि भाई अगर यही चीज़ हम फ्रेश मटेरियल से बनाएं तो बहुत एक्सपेंसिव पड़ती है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए फ्रेश स्टील टू हंड्रेड रुपी पर के जी है और उसका जो वेस्ट निकल रहा है वो सिक्सटी रुपी पर के जी है। लेकिन ये जो आप फोक देख रहे हैं ये बनाने के लिए इसी पट्टी का वेस्ट इस्तेमाल किया जाता है। मतलब जो चीज़ दो सौ रुपये किलो के रॉ मटेरियल कॉस्ट पर बनती है उसको साठ रुपये किलो के रॉ मटेरियल वेस्ट पर बना रहे हैं और वैल्यू एडिशन करके उस प्रोडक्ट को मार्केट में महंगा बेच रहे हैं। तो ऐसे बहुत सारे बिजनेसेस हैं जहां पर किसी न किसी प्रोडक्ट का वेस्ट किसी न किसी दूसरे प्रोडक्ट में रीयूज हो जाता है, है ना। तो ये क्या है, स्टील के स्क्रैप के बारे में मैंने एग्जाम्पल आपको बताया। एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट से भी लोग बहुत सारा concept selling कर रहे हैं। अगर आप एग्रीकल्चर प्रोडक्ट में देखेंगे कौन से होते हैं, मक्के के दाने होते हैं। मक्के के दाने को अगर हम एवरेज देखें तो 40 से 60 रुपए पर केजी, 60 रुपये पर केजी है। मतलब अगर मैं 100 ग्राम की बात करूं तो 4 से 6 रुपए का, 50 ग्राम की बात करूं तो 2 से 3 रुपए का 50 ग्राम है। लेकिन एक्ट टू पॉपकॉर्न अगर आप देखते हैं तो इसका 20 रुपए का पैकेट है 50 ग्राम का। मतलब अगर 50 ग्राम की कॉस्ट 3 रुपए से plus different different value addition करना, जैसे उसमें इंग्रेडिएंट मिक्स करना, उसमें सॉल्ट मिक्स करना, उसमें बटर मिक्स करना, उसकी पैकेजिंग करना, उसकी मार्केटिंग करना, उसकी प्रमोशन करना और उस प्रोडक्ट को मार्केट में लॉन्च करने तक वो प्रोडक्ट कंज्यूमर तक 20 रुपए का पहुंचता है। तो ये क्या है, concept selling. ऐसा नहीं कि इसमें कुछ बनाया है, प्राकृतिक रूप से पैदा होने वाले मक्के को एक इस तरह से concept selling के हिसाब से 20 रुपये पर 50 ग्राम, मतलब 40 रुपये का 100 ग्राम, मतलब 400 रुपये पर केजी, मतलब 60 रुपये किलो की चीज़ को 400 रुपये किलो बेचना शुरू कर दिया। इसको बोलते हैं concept selling. ये मैं एग्जाम्पल के रूप में आपको बता रहा हूं। आप ये देखिए कि आपके आसपास कौन सा ऐसा प्रोडक्ट है जिसको concept selling के माध्यम से बेचा जा सकता है। कुछ एग्जाम्पल मैं आपको भी और बताने वाला हूं। इसके अलावा यही पॉपकॉर्न जब आप कहीं आसपास ठेले पर देखते हैं, रेडी पर देखते हैं, किसी छोटी मोटी शॉप पर देखते हैं, तो वही आपको मिल जाता है ट्वेंटी रुपी का लगभग 10 ग्राम 20 ग्राम। लेकिन अगर यही बात आप कहीं मूवी देखने गए हैं, सिनेप्लेक्स में गए हैं, तो वहाँ पर आप देखेंगे तो आपको मिलता है हंड्रेड रुपी का ट्वेंटी ग्राम का एक बकेट। इसके हिसाब से क्या रेट हो गया ये वाला, टू थाउजेंड रुपी पर के जी, वो आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। तो ये जो तरीका है ना, इसको बोलते हैं हम concept selling. एक एग्जांपल मैं आपको और बताता हूँ। आप किसी भी चीज़ को देख सकते हैं, जैसे टेक्सटाइल इंडस्ट्री की मैं बात करूँ तो टेक्सटाइल में बनने वाला फैब्रिक दो तरह से मार्केट में बेचा जाता है, रॉ फैब्रिक, और उस फैब्रिक को कौन लेता है, या तो रेडीमेड गारमेंट वाली शॉप्स या मैन्युफैक्चरर्स, और वो उस फैब्रिक से बनाते हैं मास प्रोडक्शन में यूनिवर्सल क्लोथ। क्लोथिंग जो होती है, जो रेडीमेड गारमेंट आप देखते हैं, वो मास प्रोडक्शन में बनता है। लेकिन कुछ लोग इसको करते हैं make to order, tailor cut product, जहां पर एक व्यक्ति उसकी ज़रूरत के हिसाब से fit to person product develop किया जाता है। यहाँ पर अगर वो फैब्रिक हंड्रेड रुपये पर मीटर है तो यहाँ उसकी कॉस्ट लगभग तीन सौ रुपये पर मीटर हो जाती है। और यही बात जब वो इंडिविजुअल लेवल पर करता है तो तीन हज़ार रुपये पर मीटर की एवरेज कॉस्ट आ जाती है। और इससे भी ज़्यादा डिपेंड करता है कि कौन बनवा रहा है, कौन बना रहा है और बेचने वाला किस लेवल पर अपने व्यापार को लेकर जा रहा है। तो फ्रेंड्स, concept selling एक ऐसा बिजनेस है जहां पर आप किसी भी रॉ मटेरियल को किसी भी कॉस्ट तक ले जा सकते हैं। जैसे लोहे की छड़ें, उससे बनने वाले मॉडर्न फर्नीचर, वो भी concept selling का एक पार्ट है। हम लोग भी concept selling करते हैं। हम स्टेनलेस स्टील शीट्स से स्टेनलेस स्टील मॉडुलर किचन्स बनाते हैं जो बहुत एक्सपेंसिव होती हैं, तो वो भी concept selling का एक पार्ट है। और मेक टू ऑर्डर है, इसीलिए उसका वैल्यू ऑफ प्रॉफिट भी बहुत हाई होता है। अब आप concept selling का अगर बिजनेस करते हैं तो क्या-क्या एक्स्ट्रा बेनिफिट आपको हो सकते हैं, और आप ये ध्यान लगाएं कि आपके आसपास कौन-कौन सी ऐसी इंडस्ट्री हैं जिसमें आप रॉ मटेरियल से कोई ना कोई कॉन्सेप्ट या वैल्यू एडिशन करके नया प्रोडक्ट डेवलप कर सकते हैं, और कौन सी ऐसी यूएसपी जिससे आप पैसा कमा सकते हैं। तो आपको क्या मिलेगा? सबसे पहली बात कि अगर आप concept selling करते हैं, या क्यों आपको करनी चाहिए, हाई रेशियो ऑफ प्रॉफिट। अगर आप concept selling करते हैं तो प्रॉफिट मार्जिन जो होता है ना, वो बहुत बड़ा होता है। लेकिन जो जनरल बिजनेस होता है उसमें प्रॉफिट मार्जिन पाँच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, और concept selling में hundred percent, two hundred percent, three hundred percent, up to one thousand percent, और कई कई केसेस में तो इतना होता है कि जितना आप सोच भी नहीं सकते हैं। फाइन। उसके अलावा low cost of raw material, raw material बहुत सस्ता आता है, लेकिन उससे प्रोडक्ट जो प्रोड्यूस करते हैं उसकी वैल्यू कई गुना अधिक होती है। मास प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी भी होती है इसमें कि भाई आप एक ही चीज़ का मास प्रोडक्शन कर रहे हैं या आप मेक टू ऑर्डर कर रहे हैं, या आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उस रॉ मटेरियल से मास प्रोडक्शन करने जा रहे हैं या मेक टू ऑर्डर करने जा रहे हैं। और सीधा सीधा सिद्धांत है, मास प्रोडक्शन में आपका रेशियो ऑफ प्रॉफिट कम होगा क्योंकि वॉल्यूम का गेम होगा, लेकिन मेक टू ऑर्डर में आपका प्रॉफिट बहुत हाई होगा लेकिन वॉल्यूम बहुत कम होगा। उसके अलावा वैल्यू एडिशन आप किस तरह से किस चीज़ का कर रहे हैं और उस वैल्यू एडिशन से मिलने वाले व्यक्ति को क्या लाभ हो रहा है, इसके आधार पर भी निर्धारित होगा कि उसका प्राइस क्या होने वाला है। लो इन्वेस्टमेंट में आप concept selling का बिजनेस शुरू कर सकते हैं, और जहां पर मेक टू ऑर्डर होता है वहां कंज्यूमर को पहले सेटिस्फाई करके उसकी ज़रूरत को समझ के प्री ऑर्डर बुकिंग पर प्रोडक्शन किया जाता है, जबकि मास प्रोडक्शन में फिर भी एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट लगता है। इसके अलावा बहुत अधिक अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो लोग क्रिएटिव माइंडसेट के हैं। कुछ लोग ऐसी ऐसी चीज़ों का ईजाद कर देते हैं उस रॉ मटेरियल से जो किसी भी व्यक्ति की लाइफ में बहुत बड़ा वैल्यू एडिशन कर सकती है। अगर आप एक क्रिएटिव माइंडसेट के हैं तो देखिए अपने चारों तरफ कि कौन-कौन सी चीज, ऐसी चीज़ें हैं जिससे आप वैल्यू एडिशन करके, कॉन्सेप्ट सेलिंग करके एक अच्छा बिजनेस कर सकते हैं। और लेस कंपटीशन, क्योंकि क्रिएटिविटी आपके माइंड की लगी है, इसीलिए आप एक ऐसी इंडस्ट्री में आ जाते हैं जहाँ लेवल ऑफ कंपटीशन भी बहुत कम होता है। इसीलिए फ्रेंड्स, जितने भी लोग कॉन्सेप्ट सेलिंग का बिजनेस कर रहे हैं, किसी भी रॉ मटेरियल में वैल्यू एडिशन करके अपनी क्रिएटिविटी को जोड़कर व्यापार कर रहे हैं, वो बहुत अधिक प्रॉफिट कमा रहे हैं। इसीलिए DIY जो कंसेप्ट है आज वो मल्टी स्टोर्स में कन्वर्ट हो गया है। वो लोग क्या करते हैं, जो लोग क्रिएटिव लोग अपने डिज़ाइंस बनाते हैं, प्रोडक्ट्स डेवलप करते हैं, उनसे वो प्रोडक्ट खरीदते हैं और एंड यूज़र को मार्केट में बेचते हैं। ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप कॉन्सेप्ट सेलिंग कैसे करना चाहते हैं। इसके अलावा आपके मन में बिजनेस से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।